नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का i.b gs center में स्वागत है। मेरा नाम इंद्रभान। आज हम सिन्धु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ाएंगे दोस्तों। ये सभ्यता दोस्तों इम्पोर्टेंट है क्योंकि विश्व में जो उस समय सभ्यताएं थी उनमें सबसे बड़ी सभ्यता है कौन? सिन्धु घाटी सभ्यता। और जो सभ्यताएं हैं वो क्यों नदियों के किनारे ही विकसित हुई, तो उसका मुख्य कारण यह था कि नदी के आसपास में उपजाऊ मिट्टी मिल जाता था, जिससे खेती करने में आसानी होता होती थी और पास में ही जल भी बड़े मात्रा में उन्हें खेती करने के लिए उपलब्ध हो जाता था, जिस कारण से मानव जो था वो नदियों के किनारे जा जा के बसने लगा और अपने एक नई सभ्यता का निर्माण करता है। जैसे भारतीय उपमहाद्वीप में सिन्धु घाटी सभ्यता, मिस्र में मेसोपोटामिया सभ्यता, अमेरिका में माया सभ्यता, चीनी सभ्यता, ये सब सभ्यताएं सभी नदियों के किनारे ही विकसित हुई हैं। लेकिन इन सभी जो सभ्यताएं अभी प्राप्त हुए हैं, इन सभी सभ्यताओं में सबसे बड़े क्षेत्र में सिन्धु घाटी सभ्यता ही विद्यमान थी। सबसे बड़ा क्षेत्र सिन्धु घाटी सभ्यता का ही है अगर हम तुलना करें सभी सभ्यताओं में। सिन्धु घाटी सभ्यता में आज हम और देखेंगे इसके दोस्तों क्या मैप का भी सहारा सिन्धु घाटी सभ्यता में लेंगे। उसके बाद आप लोगों को चित्र के माध्यम से भी थोड़ा बहुत इसमें हम समझाने का, ये देखिए जो चित्र बना हुआ है, इसके बाद इस थोड़ा थोड़ा इसके इससे भी हम आप लोगों को समझाना चाहेंगे। उसके बाद इसमें कुछ महत्वपूर्ण जो है क्या कुछ महत्वपूर्ण टॉप वो शब्द हैं दोस्तों जो आप लोगों को यहाँ पे बताना है। जैसे प्राक हड़प्पा किसे कहते हैं, सिंधु घाटी हड़प्पा, प्राक हड़प्पा किसे कहते हैं, मध्य या विकसित हड़प्पा किसे कहते हैं, उत्तर हड़प्पा किसे कहते हैं, और मृणमूर्ति क्या है, और तिपतिया साल क्या है जो कढ़ाई पे उपयोग किया गया है, जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, उन सभी के बारे में हम यहाँ से जानकारी प्राप्त करेंगे। और जो जो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है दोस्तों वो हम जो बोलेंगे आप छाप लो दिमाग में और कॉपी में भी उतार लो, उसको आप उतार ही लेना दोस्तों। आगामी परीक्षाओं में बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है एग्जामों में। और जो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं सिन्धु घाटी सभ्यता से पाँच छः क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। जैसे विशाल स्नानागार और विशाल अन्नागार ये कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो आंसर है दोस्तों इसका मोहनजोदड़ो से। एक क्वेश्चन ये बहुत पूछा जाता है। और दूसरा पूछ क्वेश्चन पूछता है जुता हुआ खेत का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो कालीबंगा से पूछा जाता है, ये कालीबंगा में प्राप्त हुआ है, तो ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है कि बंदरगाह के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो लोथल और चन्हो सुतकागेडोर दोस्तों ये दो स्थान है जहाँ से हमें क्या बंदरगाह के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और मनके का साक्ष्य, मनके का साक्ष्य धार्मिक से संबंधित क्वेश्चन, जैसे उस समय सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसमें किस ईश्वर में विश्वास करते थे या देवियों में विश्वास करते थे, शिव गणेश में विश्वास करते थे, या प्राकृतिक में किस जो धार्मिक उस समय विद्यमान धर्म जो विद्यमान था उसके बारे में भी थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ से भी क्वेश्चन पूछ ही लिया जाता है। और व्यापार से संबंधित जैसे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कहाँ से कहाँ कहाँ से व्यापार करते थे, जैसे मेसोपोटामिया से, मिस्र से, वहाँ से भी एक क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है। ये सब दोस्तों I S P C S में और टी जी टी या पी जी टी से संबंधित नेट जे आर एफ में इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता, यानी कि स्टार्ट दोस्तों। तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है कैसे खोजा गया है, इम्पोर्टेंट ये है इसका खोज कैसे होता है। तो इसके लिए दोस्तों एक समझ लीजिए 1921 के पहले भी कुछ हुआ था और किस पर सर्वप्रथम कैसे जानकारी प्राप्त होता है हमें सिंधु घाटी सभ्यता का। तो उन्नीस सौ छप अट्ठारह सौ छप्पन में, कब? अट्ठारह सौ छप्पन में दोस्त दोस्तों रेलवे ट्रैक बिछ रहा था कराची और लाहौर के बीच में। तो वहाँ के कर्मचारियों कर्मचारी ने देखा आस उसके आसपास में काफ़ी जैसे घर बना घर बना हुआ घर जो ज़मीन में दबा हुआ है और बहुत सारे वस्तुएं प्राप्त हुए, जिस जिसकी सूचना दोस्तों उन कर्मचारियों ने अपने ऊंचे अधिकारियों को दिया और वो ऊंचे अधिकारी ब्रिटिश शासन को दिए उस जानकारी को। उन्नीस दोस्तों जिसके कारण अट्ठारह सौ इक्यासी में दोस्तों कनिंघम कनिंघम ने क्या कनिंघम ने क्या किया, एक भारतीय पुरातत्व साक्ष्य का पुरातत्व साक्ष्य विभाग की स्थापना ही कर डाला दोस्तों। किसने? कनिंघम ने। फिर उसके बाद इसी विभाग ने 1920 में, कब? 1920 के आसपास में इसी विभाग ने दयाराम साहनी नामक व्यक्ति को इस स्थल के परीक्षण के लिए भेजा गया। 1921 में दोस्तों दयाराम साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित पहला स्थल खोजा जिसका नाम हड़प्पा रखा गया दोस्तों। क्या? हड़प्पा रखा गया। और वह अभी प्रेजेंट टाइम में सिन्धु घाटी सभ्यता से संबंधित लगभग 1500 स्थलों को खोजा जा चुका है और अभी खोजा जा रहा है दोस्तों। ठीक है, तो सबसे पहले हम बता दिए कि सिंधु घाटी के किनारे या नदी के किनारे ही सभ्यताओं का विकास हुआ है। तो सिन्धु घाटी जो सभ्यता है वो किस नदी के किनारे विकसित हुआ है? ये विकसित हुआ है इंडस वैली, क्या? इंडस रिवर से, इंडर, इंडस रिवर्स रिवर के किनारे किनारे दोस्तों। ये है इंडस रिवर, ऐसे ऐसे बहा हुआ है, इसी के किनारे किनारे देखिए, इसी के किनारे किनारे ये सब सिन्धु घाटी सभ्यता विकसित हुई है। और ये जो नदी है जहाँ से बही हुई है दोस्तों, वो एक घाटी के अंतर्गत बही है जिसे हम सिन्धु घाटी कहा जाता है। जिसे क्या कहा गया है? सिन्धु घाटी कहा गया है। उसी के अंतर्गत ये सिंधु नदी बहती है। तो इसके किनारे देख लीजिए कौन कौन से, ये दोस्तों अर्ली क्या है, ये प्रारंभिक साक्ष्य है किसके? सिन्धु घाटी सभ्यता के। ये प्रारंभिक फेज है सिन्धु घाटी सभ्यता के। प्रारंभिक फेज का समय कितना है? तैंतीस सौ ईसा पूर्व से, क्या तैंतीस सौ ईसा पूर्व से छब्बीस सौ ईसा पूर्व के बीच में प्रारंभिक हड़प्पा या प्राक हड़प्पा आता है। <clears throat> प्राक हड़प्पा में दोस्तों नवपाषाण काल और ताम्र ताम्रपाषाण काल को रखा गया है प्राक हड़प्पा के अंतर्गत। ठीक है, और इसी अब हम देख लेते हैं इसके स्थल जो हैं, जैसे सोथी सिसवाल, क्या सोथी सिसवाल ये ताम्रपाषाण काल का स्थल है, इसको प्राक हड़प्पा के अंतर्गत रखा गया है, ये प्राप्त हुआ है। कालीबंगन प्राप्त हुआ है और जलीलपुर प्राप्त हुआ है, हड़प्पा प्राप्त हुआ है और बनावाल प्राप्त हुआ है, बनावली जिसे बोलते हैं दोस्तों, बनावली प्राप्त हुआ है, राखीगढ़ी प्राप्त हुआ है, कोटदीची प्राप्त हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है, कोटदीची सिन्धु घाटी सभ्यता का स्थल है। इसी प्रकार से बहुत सारे स्थल हमें प्राक हड़प्पा के प्राप्त होते हैं दोस्तों। उसके बाद ये विकसित हड़प्पा है, क्या ये मेच्योर हड़प्पा है, विकसित हड़प्पा। ये इसका समय काल 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व के बीच में रखा गया है। और इस मेच्योर यानी कि विकसित हड़प्पा में कौन-कौन से स्थल हैं, सोथी इसमें नहीं है दोस्तों, और बाकी लगभग में सभी वही स्थल हैं जो प्राक हड़प्पा में थे। जैसे मांडा जम्मू कश्मीर में है, और क्या मिताथ मित्ताथल है दोस्तों, ये मित्ताथल, राखीगढ़ी और बनावली, कालीबंगन, हड़प्पा, इसी प्रकार से बहुत सारे कोटदीची, मोहनजोदड़ो दोस्तों, बहुत सारे स्थल हमें विकसित हड़प्पा में भी देखने को मिलते हैं। विकसित विकसित हड़प्पा को ही हम मध्यकालीन युग भी कहते हैं। भारत में सिन्धु घाटी सभ्यता के जो स्थल प्राप्त हुए हैं वो निम्न है। जैसे प्रदेश वाइज हम बांटते हैं तो गुजरात में दोस्तों देखते हैं कौन कौन से स्थल हैं। गुजरात में है आपके लोथल, क्या लोथल है, और क्या है लोथल, सुरकोटडा, कौन सुरकोटडा, रंगपुर, रोजी, मालवद, देसुल, धौलावीरा। धौलावीरा बहुत इंपॉर्टेंट है, लोथल बहुत इंपॉर्टेंट है। लोथल क्योंकि बंदरगाह था दोस्तों, लोथल में बंदरगाह था जहाँ से व्यापार, विदेशी व्यापार भी किया जाता था, तो यहाँ से बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। धौलावीरा भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये सिन्धु घाटी सभ्यता का भारत में दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। कौन? धौलावीरा, दूसरा सबसे बड़ा स्थल है धौलावीरा। और प्रभात पट्टन, ये भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रभात पट्टन में दोस्तों इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये एक बंदरगाह है दोस्तों, क्या बंदरगाह है प्रभात पट्टन। तो बंदरगाह से संबंधित कि पूछेगा कि सिन्धु घाटी सभ्यता में कहाँ से बंदरगाह प्राप्त हुए हैं, तो उसमें एक अगर एक ऑप्शन वाला रहेगा तो प्रभात पट्टन उसमें रहेगा ऑप्शन, उसी को टिक मार दीजिएगा। और भगत राव, भगत राव भी ये गुजरात में लोथल, सुरकोटडा, रंगपुर, रोजी, मालवद, देसुल, धौलावीरा, प्रभात पट्टन और भगत राव, ये साक्ष्य ये स्थल हमें गुजरात से प्राप्त हुए हैं। और हरियाणा पंजाब में देख लेते हैं प्राप्त हुआ है। हरियाणा में राखीगढ़ी और भिरडाना, बनावली और कुणाल और मिताथल, ये हरियाणा में है। रोपड़ से बड़ा बाड़ा में, पंजाब के रोपड़ में, बाड़ा में और संघोल में हमें <clears throat> सिन्धु घाटी सभ्यता के स्थल प्राप्त हुए हैं। राजस्थान के कालीबंगा से सिंधु स्थल प्राप्त हुए हैं। मांड उत्तर प्रदेश के ओ सॉरी जम्मू कश्मीर के मांडा से हम हमें सिन्धु घाटी सभ्यता का स्थल प्राप्त हुआ है, मांडा नामक स्थान पे। और उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर नामक स्थान से सिन्धु घाटी सभ्यता के स्थल हमें प्राप्त हुए हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं <clears throat> सिन्धु घाटी सभ्यता स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये सब तो पीछे की बात थी, अब सिन्धु घाटी, तो सिन्धु घाटी सभ्यता एक पहले ही बता चुके हैं, एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। क्या कांस्य युगीन सभ्यता थी दोस्तों। इसका जो एनसीईआरटी तिथि है सिन्धु घाटी सभ्यता का, वो 2500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व के बीच में बताया गया है। इसको दिमाग में छापो दोस्तों, कॉपी में उतार लो, ये पूछता है एग्जाम में। तो सिन्धु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है, इसमें ही इसी इसमें ही जानेंगे। तो बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं। इस सभ्यता का अधिकांश स्थल सिंधु घाटी, कहाँ? सिंधु घाटी के आसपास ही प्राप्त हुआ है, जिसके कारण इस सभ्यता का नाम सिंधु घाटी रखा गया दोस्तों। क्या सिंधु घाटी पड़ गया। दयाराम साहनी के नेतृत्व में 1921 में, कब? 1921 में हड़प्पा स्थल की हड़प्पा स्थल की खोज हुआ दोस्तों। कब हड़प्पा स्थल का खोज हुआ? 1921 में, जिसके कारण इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहा जाने लगा, क्योंकि ये पहला स्थल था। सिंधु घाटी या हड़प्पा सभ्यता में दोस्तों चार, क्या चार प्रजातियां प्रजातियों के लोग निवास करते थे। कौन कौन से? भूमध्य सागरीय, ये इनकी संख्या दोस्तों सबसे ज़्यादा हमें क्या प्राप्त हुई है, भूमध्य सागरीय भूमध्य सागरीय सागरीय प्रजाति लोगों का सबसे ज़्यादा संख्या हमें प्राप्त हुआ है, सबसे ज़्यादा संख्या में निवासी यही लोग किए हैं। उसके बाद प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, मंगोलाइड और अल्पाइन, ये चार प्रकार के थे दोस्तों। अल्पाइन सबसे कम पाए गए हैं। और निग्र निग्रो प्रजाति जो है, इनका साक्ष्य अभी तक हमें प्राप्त नहीं हुआ है। ठीक है दोस्तों, कहाँ से? हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता से हमें, सिंधु घाटी सभ्यता से अभी हमें निग्रो का प्रजाति के साक्ष्य हमें प्राप्त नहीं हुए हैं। अब हम हड़प्पा के बारे में जल, जल, जल शुरू करते हैं। पाकिस्तानी पाकिस्तानी पंजाब के मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं किनारे, क्या बाएं किनारे ये दोस्तों स्थित है। कौन? हड़प्पा, जिसकी खुदाई दयाराम साहनी के नेतृत्व में 1921 में हुई। यह शहर दो संपूर्ण भागों में निर्मित था। कितने? दो भागों में इसको बांटा गया था, पूर्वी और पश्चिमी। जो पश्चिमी भाग था वो दुर्गीकृत था और पूर्वी भाग दोस्तों जो था वो रिहायशी का था। क्या? पूर्वी भाग जो था वो रिहायशी था, रिहायशी लोग वहाँ पे रहते थे। और यहाँ के जो मकान बने हैं कच्चे ईंटों से निर्मित थे और पक्की ईंटों से उन्हें बाहर से ढक दिया गया था दोस्तों। मोहनजोदड़ो के विपरीत मोहनजोदड़ो के विपरीत हड़प्पा का अन्नागार दुर्ग से बाहर, यानी कि घर से बाहर बनाया जाता था अन्नागार, अन्नागार स्थल स्थल दोस्तों। यहाँ से छः छः कतार के छः छः कतारों में दो कतार, मतलब छः छः लाइनों में छः छः करके एक लाइन में छः और दूसरे लाइन में भी छः धान धान्य कोठार यानी कि धान की कोठरी मिली हुई है, जिसमें जौ और गेहूं के दाने मिले हैं दोस्तों। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बहुत सारे स्थल हैं जहां से हमें अनाजों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो वो हम देख लेते हैं कहाँ कहाँ से। हड़प्पा में हम देख ही रहे हैं कौन, जौ और गेहूं। जौ गेहूं ही सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख फसल हैं दोस्तों। क्वेश्चन पूछता है, इसे दिमाग में छापो, कॉपी में उतारो दोस्तों। ये पूछता है कि गेहूं के साक्ष्य, वो सिन्धु घाटी सभ्यता के में फ, मुख्य फसल थी? तो जौ और गेहूं था दोस्तों। और सर्वप्रथम जौ का ही उपयोग हमें मिलता है साक्ष्य, ठीक है। लोथल से हमें चावल और बाजरे के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं लोथल से। कालीबंगा से चना सरसों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और बनावली से दोस्तों जौ का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। रंगपुर से धान का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। इसे दोस्तों दिमाग में छाप के और कॉपी में भी उतार लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर तुलनात्मक रूप से पूछ ले तो, ठीक है, वो भी क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा। अब हड़प्पा से प्राप्त जो साक्ष्य हैं उनके बारे में देख लेते हैं। हड़प्पा की कब्र में, ठीक है दोस्तों, हड़प्पा की कब्र में एक ताबूत मिला है जो देवदारू लकड़ी से निर्मित था दोस्तों। देवदार की लकड़ी उस समय प्रयोग किया जाता था। एक बर्तन मिला है, क्या हड़प्पा में एक बर्तन मिला है, उस बर्तन पर मछुआरे का चित्र बना हुआ है, क्या मछुआरे का चित्र बना है। और वहां से मुद्रा पर मुद्रा पर खरगोश का भी अंकन हुआ है, क्या खरगोश का अंकन हुआ है। एक क्वेश्चन ये, इसे कॉपी और दिमाग दोनों में दोस्तों छाप लो कि इक्का गाड़ी कहाँ किस स्थल से प्राप्त हुआ है, तो इक्का गाड़ी हड़प्पा से प्राप्त हुआ है। और इक्का गाड़ी जो बन किस धातु से बना था दोस्तों, तांबा युक्त से बना था। तो क्वेश्चन पूछेगा तांबा युक्त इक्का गाड़ी किस स्थल से प्राप्त हुआ है, वो हड़प्पा से हमें प्राप्त हुआ है। सिर के बल खड़ी नग्न स्त्री, क्या नग्न स्त्री दोस्तों, सिर के बल एक नग्न स्त्री का भी हमें चित्र या साक्ष्य प्राप्त हुआ है। उसके गर्भ से दोस्तों एक बीज का एक बीज से पौधा निकल रहा है, जो हमें यहाँ ये इंगित करवाता है कि पृथ्वी पर जीवन मौजूद है दोस्तों। यहाँ से काजल का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। और विदेशी व्यापार से विदेशी व्यापार का भी साक्ष्य हमें हड़प्पा से ही प्राप्त हुआ है। कहाँ, जैसे मेसो मेसोपोटामिया दोस्तों, मेसोपोटामिया में एक स्थल है, कौन, तेल असमार नाम का, तेल असमार नाम का, वहाँ से लाल पत्थर का मनका प्राप्त हुआ है। लाल पत्थर जो है दोस्तों हड़प्पा में यूज होता था, तो लाल पत्थर का एक मनका मिला हुआ है मेसोपोटामिया में, जो हमें विदेशों के भी विदेशों में व्यापार करने का साक्ष्य हमें दिखाता है दोस्तों। और मिस्र में भी मिस्र में भी एक गुड़िया प्राप्त हुई है, जिसका आकार और प्रकार यानी कि किस प्रकार, यानी कि जैसे ताम तांबा का उपयोग होता था तो तांबा कांसा, तो उस प्रकार का यूज करके एक गुड़िया बनाया गया था, जो हमें मिस्र में देखने को मिला है दोस्तों। ठोस बैलगाड़ी का साक्ष्य भी प्राप्त हुआ है। ठोस बैलगाड़ी का पहिया, ठीक है दोस्तों, क्या पहिए का भी हमें साक्ष्य प्राप्त हुआ है। तो उस समय सिन्धु घाटी सभ्यता में जो है क्या जो परिवहन था दोस्तों वो पशुओं के द्वारा और पैदल, पशु मनुष्य और मनुष्य पैदल और पशुओं के द्वारा उस समय परिवहन करता था दोस्तों। हड़प्पाई बस्ती में दोस्तों बड़ी संख्या में पकी मृण मूर्ति, क्या पकी मृण मूर्ति मिली है, जिसमें मातृ देवियों का मातृ देवियों की विभिन्न मूर्तियां शामिल हैं दोस्तों। तो ये मृण मूर्ति किसे कहा जाता है? मृण मूर्ति दोस्तों टेराकोटा नामक पदार्थ से बनाया जाता है, जिसे आम भाषा में चीनी मिट्टी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? टेराकोटा को चीनी मिट्टी भी कहते हैं। उससे इस काल में मूर्तियां बनाई जाती थी। और जो मृण मूर्तियां बना सिन्धु घाटी सभ्यता में बनाई गए हैं उसमें मातृ देवी का सबसे ज़्यादा मूर्ति प्राप्त हुई है, जिससे हमें ये अंदाज़ा लगाने में आसानी होता है दोस्तों कि उस समय जो समाज था वो पितृसत्तात्मक ना होकर मातृसत्तात्मक पर आधारित था सिन्धु घाटी सभ्यता दोस्तों। अब एक यहाँ पे दोस्तों फिगर हमने लिया है, ये भी क्वेश्चन कभी पूछ सकता है कि कोटेशन में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अग्रदूत कौन थे? तो हड़प्पावासी थे वो। इनको कहा गया है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अग्रदूत थे दोस्तों ये। आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम रोजदी के बारे में बात करेंगे। रोजदी जो स्थल है दोस्तों ये कहाँ पे प्राप्त हुआ है? ये गुजरात में, गुजरात के सौराष्ट्र जिले में स्थित है। यहाँ से जो सिन्धु घाटी की संस्कृति है दोस्तों उसके सिर्फ दो ही चरण मिले हैं, प्राक हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा दोस्तों। ठीक है, प्राक हड़प्पा में क्या आता है? प्राक हड़प्पा में आपका नवपाषाण काल और ताम्रपाषाण काल, नवपाषाण काल और ताम्रपाषाण काल। और उत्तर हड़प्पा में दोस्तों, उत्तर हड़प्पा को हम कांस्ययुगीन या विकसित कांस्ययुगीन सभ्यता के नाम से जानते हैं। यहाँ से मृदभांड मिला है दोस्तों, जो काला और लाल प्रकार का है दोस्तों, जो मृदभांड प्राप्त हुआ है रोजदी से दोस्तों। अब हम बात करते हैं मोहनजोदड़ो स्थल के बारे में। तो मोहनजोदड़ो पे एक मूवी भी बनी है ऋतिक रोशन की, देख सकते हैं। इसका खोज दोस्तों 1922 में रखाल दास बनर्जी के द्वारा 1922 में मोहनजोदड़ो का खोज किया जाता है। यह स्थल जो है सिंध के लरकाना जिले, कहाँ? लरकाना जिले में सिंध नदी के किनारे स्थित है दोस्तों। ठीक है, ये सिंधु के बाएं किनारे पर स्थित है। कौन? मोहनजोदड़ो दोस्तों। ये इसको भी लिख लेना, सिंधु के बाएं किनारे पर मोहनजोदड़ो स्थित है दोस्तों। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला, ये पूछा जाता है, इसको भी कॉपी में छाप लो और दिमाग में उतार लो।
मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला है। मोहनजोदड़ो के जो भवन थे दोस्तों वो पकी ईंटों से निर्मित थे और मकान के अंदर ही आंगन, रसोई घर, कुआं, स्नानागार आवश्यक रूप से जुड़े थे। यानी इसका अर्थ ये हुआ कि मोहनजोदड़ो में जितने भी आवश्यक स्थल या जहाँ पे ज़्यादा आवश्यकता आवश्यकता ज़्यादा आवश्यक रूप से कार्य ज़्यादा समय या व्यतीत किया जाता था वो सब घर के अंदर ही दोस्तों आपको मिल जाते थे। ये मकान जो मोहनजोदड़ो में मकान मिले हैं वो तीन तीन मंजिले तक होते थे। क्यों, इसका हमें अनुमान कैसे लगता है? वहाँ पे सीढ़ियों का साक्ष्य हमें मिला हुआ है दोस्तों। क्या सीढ़ी के भी साक्ष्य में प्राप्त हुए हैं। अब मोहनजोदड़ो के साक्ष्य को हम देखते हैं तो यहाँ पे ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा one day, group D, PCS, यहाँ तक कि आईएएस में भी एक बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। क्या विशाल स्नानागार और विशाल अन्नागार कहाँ से हमें प्राप्त हुए हैं? मोहनजोदड़ो से। सेलखड़ी का वाट, हाथ हिलाने वाले और, और हाथ मिलाने वाले बंदर दोनों यहीं से मिले हैं। और मोहनजोदड़ो एक ऐसा एकमात्र स्थल है जहाँ से पक्की सड़क का साक्ष्य हमें प्राप्त हुआ है। यहाँ से यचार क्षेत्र में वेदिका युक्त वृक्ष का चित्र भी चित्रण मिला हुआ है। प्रसिद्ध योगी की मूर्ति, इसे दिमाग में छापो और कॉपी में उतार लो। ये अभी तक क्वेश्चन दोस्तों आया नहीं है, आगे पूछने की बहुत प्रबल संभावना है। तो ये क्यों बहुत इंपॉर्टेंट है ये देख लेते हैं, क्योंकि इस मूर्ति पर तिपतिया साल का वो क्या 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 किया गया है, कढ़ाई किया गया है दोस्तों। कढ़ाई तिपतिया साल का योगी के मूर्ति पे किया गया है। और ये साक्ष्य कहाँ प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो नामक स्थल से। बालों का पिन भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। ये दोस्तों जो आपको चित्र दिख रहा है मोबाइल पे, मतलब स्क्रीन पे दोस्तों, ये जो है यही है योगी, यानी कि ये एक योगी मुद्रा में, साधु मुद्रा में है ये मूर्ति बनी है। इसका हम देख लेते हैं जूमिंग करके दोस्तों, तिपतिया साल क्या है, ये कढ़ाई कैसे होता था। तो आप ये देख रहे हैं इसमें बाएं कंधे पे दोस्तों, ये बायां कंधा है, इसके ऊपर ये साल का निर्माण किया गया है। क्या साल का ये निर्माण किया गया है। इसका जो इस ये इस साल की जो स्थिति है दोस्तों, बाएं कंधे के ऊपर से दाएं हाथ के नीचे से इसे ले जाया गया है तिपतिया साल को। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, इसके दाढ़ी भी है दोस्तों। तो सिन्धु घाटी सभ्यता में लोग दाढ़ी भी रखते थे, इसका भी हमें इस मूर्ति से आकलन अर्थात साक्ष्य प्राप्त होता है दोस्तों।
इसी में दोस्तों एक डांसिंग गर्ल है मोहनजोदड़ो में दोस्तों। ये अभी तक क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन ये यही है डांसिंग गर्ल। ये क्वेश्चन आने का प्रबल संभावना है दोस्तों। ये साक्ष्य हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। इस क्वेश्चन को दिमाग में उतारो और कॉपी में भी छापो दोस्तों। तो डांसिंग गर्ल या नृत्य करती हुई लड़की, ठीक है दोस्तों, ये ये जो मूर्ति है कांसे से निर्मित है। तो कांसे से निर्मित नृत्य करती हुई लड़की के लड़की की मूर्ति का साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से दोस्तों। ये आप देख रहे हैं, इसका क्या, इसका बायां हाथ जो है, ये बायां हाथ कंधे के ऊपर है दोस्तों, ये बायां हाथ ये कंधे के ऊपर है और इसका दायां हाथ भारतीय नृत्य शैली के अंतर अन, के अनुसार क्या के अनुसार दाएं पैर के जांघ के ऊपर अपने हाथ को इसने रखा है। इसके हाथों में दोस्तों देखो ये कड़ा पहना कड़ा पहन रखी है दोस्तों, और <clears throat> इसके गले में हार भी एक लटका हुआ है। ये एक नग्न चित्र है दोस्तों, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं मोहनजोदड़ो से ही दोस्तों, क्या मोहनजोदड़ो से ही हमें एक प्रहनन मुद्रा प्राप्त हुआ है। किस प्रकार का प्रहनन मुद्रा है मिला हुआ है, जिसमें एक ऐसे पुरुष का अंकन है जिसका चेहरा तो किसी पुरुष का है, लेकिन कान जो है उसका किसी जानवर जैसा लगता है तथा पूंछ उसमें बंदर की लगी हुई है दोस्तों। ऐसा मुद्रा प्राप्त हुआ है। मिट्टी के हल भी यहाँ से हमें मिले हुए हैं मोहनजोदड़ो से। और उस समय गणेश, मोहनजोदड़ो में दोस्तों शिव और गणेश की उपासना की जाती है, ऐसा साक्ष्य हमें एक मुहर पे मिला हुआ है। और मेसोपोटामिया की एक मुद्रा भी प्राप्त हुई है जो बेलनाकार की है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। एक मूर्ति है जो देवी की मूर्ति है दोस्तों, उसके सिर पर पक्षी पंख पंख फैलाए हुए उड़ रहा है दोस्तों। अब हम लोथल के बारे में बात करते हैं। तो लोथल का अर्थ होता है दोस्तों मुर्दों का टीला, ठीक है। गुजरात के अहमदाबाद जिले के भोगवा नदी, ये दो नदियों के संगम पे बसा था, भोगवा और साबरमती, और इसका अधिकांश भाग भोगवा नदी के किनारे था, तो इसीलिए इसको भोगवा नदी के किनारे आ, माना गया है। लोथल स्थल आ, के किनारे स्थित है दोस्तों। तो लोथल के साक्ष्य, लोथल से क्या क्या साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? गोदीवाड़ा, या इसको इंग्लिश में डाक यार्ड बोलते हैं। गोदीवाड़ा जो है दोस्तों, अगर यहाँ से एक क्वेश्चन अभी तक आया नहीं लेकिन पूछ सकता है कि सिन्धु घाटी सभ्यता में ईंट से निर्मित सबसे बड़ी संरचना कहाँ से हमें देखने को मिलती है, तो वो लोथल के गोदीवाड़ा में देखने को मिलता है। लो ये गोदीवाड़ा जो है दोस्तों एक बंदरगाह है, डाक यार्ड जिसे बोलते हैं, बंदरगाह के किनारे जहाँ पे आके जहाज वहाज रुकते हैं, तो वो ईंटों से निर्मित है।
सबसे ज़्यादा ईंटें यहीं से प्राप्त हुआ है। तो यहाँ से और तीन युग्मित समाधि, एक ममी का एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ ममी का उदाहरण मिलता है, वो है लोथल। तो क्योंकि ये मिस्र से भी हमें, मेसोपोटामिया और मिस्र के सभ्यताओं से भी हमें ये जोड़ता है, क्योंकि उस समय जो ममी का मम, ममी के रूप में समाधान किया जाता था वो मेसोपोटामिया के सभ्यता में विद्यमान थी दोस्तों। अनाज पीसने के चक्की भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। मनका बनाने की एक फैक्ट्री का भी साक्ष्य यहाँ से मिला हुआ है। तो लोथल जो है एक क्या औद्योगिक क्षेत्र था। सिन्धु घाटी सभ्यता में लोथल और चन्हुदड़ो ये दो ऐसे स्थल हैं जो औद्योगिक क्षेत्र थे दोस्तों, ये औद्योगिक नगर थे। यहाँ से सूती वस्त्र और रंगाई के कुंड, हाथी का पूरा दांत, क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, लिख लो। हाथी का पूरा दांत कहाँ से प्राप्त हुआ है? लोथल से प्राप्त हुआ है दोस्तों। दो पहियों का क्या, दो पहियों वाला खिलौना जिस पर एक व्यक्ति खड़ा हुआ है वो भी प्राप्त हुआ है। लोथल से तांबे की मुद्रा भी प्राप्त हुई है दोस्तों। मुद्रा पर बीज बोने का यंत्र भी अंकित किया गया है। और इम्पोर्टेंट ये भी है, पकी मिट्टी की बनी नाव भी यहाँ से हमें प्राप्त हुआ है। तो अब हम यहाँ पे अब ये बात कर लेते हैं कि सिन्धु घाटी सभ्यता में दोस्तों जो परिवहन था वो मुख्यतः दो प्रकार के परिवहन था। एक स्थलीय परिवहन था और दूसरा जल परिवहन था, क्योंकि वहाँ हमें नाव के ये मिट्टी से पकी जो नाव का, का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, हमें ये इंगित करता है कि विदेशों से जो व्यापार था दोस्तों वो नाव के सहारे किया जाता था सिन्धु घाटी सभ्यता में। <clears throat> उस समय जो मुद्रा थी दोस्तों, सेलखड़ी की मुद्रा भी प्राप्त हुई हैं, <clears throat> सेलखड़ी की मोहरें या मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, तांबे की भी मुद्राएं प्राप्त हुई हैं और बहुत सारे वस्तुओं जैसे लाजवर्द और बहुत चांदी, सोना इत्यादि, चांदी की भी मुद्रा हमें प्राप्त हुई है दोस्तों सिन्धु घाटी सभ्यता में। आगे बात करते हैं, लोथल से कुत्ता, मेढा और बैल आकृति वाली गोटियां, जो गोटियां इस प्रकार का बनाते थे मनोरंजन के लिए दोस्तों, मनोरंजन के लिए अपना गोटियां बनाते थे वो। तो कुत्ता प्रकार का गोटी, बैल की आकृति की गोटी बना के वो लोग मनोरंजन आपस में करते थे। उस समय सिन्धु घाटी सभ्यता में दोस्तों मनोरंजन वहाँ के मानव पशुओं को लड़ा के, पक्षियों को लड़ाकर और जंगली पशुओं का शिकार कर कर इत्यादि प्रकार से अपना मनोरंजन करते रहते थे। नगरों का एकल विभाजन हमें देखने को मिलता है लोथल से। पंचतंत्र की चालाक जो लोमड़ी है वो एक मृदभांड बर्तन पे अंकित है दोस्तों, उसका भी साक्ष्य हमें प्राप्त है। लोथल के लोथल के शहर का विभाजन दुर्ग और निचले शहर में नहीं था। क्या ये एक, क्योंकि इसका विभाजन जो था एकल विभाजन था, इसीलिए ये दुर्ग और निचले शहर में नहीं बटा था। यहाँ से वृत्ताकार और चौकोर आकृति की वेदिका के साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं। क्या दोस्तों, वेदिका के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अब हम बात करते हैं कालीबंगा। तो कालीबंगा में दोस्तों, कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ। का, काली अर्थात ये अर्थ निकालता है काला, और बंगा मतलब होता है चूड़िया दोस्तों। तो काले रंग की चूड़ियाँ, काले कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ। यहाँ से दो ही प्रकार के हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, दो ही प्रकार के संस्कृत का, कौन, प्राक हड़प्पा का और विकसित हड़प्पा का। उत्तर हड़प्पा का साक्ष्य हमें कालीबंगा में नहीं देखने को मिलता है, अर्थात उत्तर हड़प्पा आते आते कालीबंगा स्थल नष्ट हो चुका था दोस्तों। तो यहाँ से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जुते हुए खेत का साक्ष्य, इसे कॉपी और दिमाग में दोनों में दोस्तों उतारो। और कम दूरी पर चना और अधिक दूरी पर अधिक दूरी पर सरसों बोए जाते थे कालीबंगा में दोस्तों। तो एक बार फिर से हम यहाँ पे अनाज कहाँ कहाँ से प्राप्त हुआ है बात कर लेते हैं। हड़प्पा से जौ और गेहूँ, लोथल से चावल के दाने और बाजरा, कालीबंगा से चना और सरसों दोस्तों ये देख ही रहे हैं, चना सरसों कालीबंगा से, और बनावली से जौ, रंगपुर से धान की भूसी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ये एकमात्र एक ऐसा स्थल है दोस्तों कालीबंगा जहाँ से पक्की फर्श, घरों में पक्की फर्श बनाई जाती थी। ऐसा एक ऐसा एकमात्र साक्ष्य साक्ष्य स्थल कालीबंगा में देखने को मिलता है दोस्तों। कपड़ा कपड़े से लिपटा एक उस्तरा मिला है, उस्तरा जो सेविंग के कार्य आता है दाढ़ी बनाने के, तो <clears throat> इससे ये अनुमान लगता है कि उस समय पुरुष दाढ़ी बनाया करते थे। पक्की मिट्टी का एक पैमाना भी प्राप्त हुआ है। शल्य चिकित्सक का उदाहरण भी हमें बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कालीबंगा से हमें प्राप्त हुआ है शल्य चिकित्सक। कैसे हमें ये जानकारी मिलता है, एक बालक का शव प्राप्त हुआ है जिसके कपाल खंड में छेद है दोस्तों। तो छेद किस पर, कितने छेद हैं उसमें, छह छेद हैं दोस्तों, सिक्स छेद उसमें होल है, जिसके कारण वो हमें इंगित करता है कि उस समय शल्य चिकित्सा भी विद्यमान था।
एक मृदभांड पर एक सींग वाले देवता तथा दूसरी ओर एक बकरी जिस पर एक पुरुष ला रहा, जिसे एक पुरुष एक बकरी को ला रहा है, <clears throat> ऐसा मृदभांड दोस्तों प्राप्त हुआ है। नाली के रूप में इसमें कालीबंगा में लकड़ी का पाइप प्रयोग किया जाता था। क्या लकड़ी का पाइप प्रयोग किया जाता था जल को बाहर निकालने के लिए। ईंट के चबूतरे पर सात हवन कुंड का साक्ष्य भी कालीबंगा में हमें प्राप्त होता है, अर्थात धार्मिक जीवन में <clears throat> यज्ञ की शुरुआत हो चुकी थी दोस्तों। यहाँ से एक चित्र हम देखते हैं, जूम करके दिखाते हैं। ये समाधान हुआ है दोस्तों। इसमें देखिए, इसके साथ में आपको काली कालीबंगा में <clears throat> कुछ बर्तन भी रखे हुए हैं, रखा गया है। देखिए इस समाधान में मनुष्य के साथ कुछ बर्तन यानी कि भौतिक वस्तुओं को भी रखा जाता था। तो इससे हमें ये पता चलता था कि वहाँ के लोगों में ये विश्वास था उस समय कि आ, मरने के बाद भी लोग आ, इन वस्तुओं का उपयोग करते हैं, इसीलिए उनके साथ में वो उन उन वस्तुओं को रख दिया जाता था। अब हम संघोल के बारे में बात करते हैं दोस्तों। क्या टॉपिक है? संघोल। संघोल एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। संघोल में क्या, ये पंजाब में स्थित है दोस्तों। पंज, पंजाब के लुधियाना में, लुधियाना जिले में चंडीगढ़ के पास स्थित है। इसकी खुदाई एस एस तलवार, इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लो, एस एस तलवार तथा बिष्ट ने की थी दोस्तों। यहाँ से तांबे की छेनियाँ प्राप्त हुई हैं। क्या? तांबे की छेनियाँ, वृत्ताकार अग्निकुंड के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, यानी कि हवन और यज्ञ के साक्ष्य यहाँ से भी प्राप्त हुए हैं। अब चन्हुदड़ो के बारे में हम बात कर लेते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 1931 में, कब? 1931 में एनसी मजूमदार ने इस, इसका खोज किया था। किसका? चन्हुदड़ो का। तो इम्पोर्टेंट है एनसी मजूमदार, इनको याद कर लीजिए, चन्हुदड़ो की खोज करता है ये। यहाँ से संस्कृत के तीनों चरण प्राप्त हुए हैं। कौन? प्राक हड़प्पा, विकसित हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा। प्राक हड़प्पा में नवपाषाण काल और ताम्रपाषाण काल, और विकसित हड़प्पा में विकसित का मध्य कांस्य युगीन सभ्यता आता है, और उत्तर हड़प्पा में विकसित कांस्य युगीन सभ्यता हमें मिलती है। इस सभ्यता का विकास विनाश जो है बाढ़ से लगता है दोस्तों। यहाँ से वक्राकार ईंट का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। एक मुद्रा पर तीन घड़ियाल और दो मछली बना हुआ अंकन हुआ है दोस्तों। सौंदर्य प्रसाधन में लिपस्टिक और इत्र रखने का बर्तन भी हमें चन्हुदड़ो से मिला है। चन्हुदड़ो एक औद्योगिक नगर था दोस्तों। चन्हुदड़ो और लोथल दो ऐसे नगर हैं जो औद्योगिक नगर थे, और चन्हुदड़ो से भी और लोथल दोनों जगह से हमें मनके बनाने की फैक्ट्री के साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं दोस्तों। <clears throat> यहाँ से एक मुद्रा में तीन घड़ियाल और दो मछली भी प्राप्त हुआ है, इसका चर्चा हम कर चुके हैं।
एक ईंट पर एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का पदचिन्ह प्राप्त हुआ है और दो बड़े जार जिन पर प्रतिच्छेदी वृत्त निर्मित है दोस्तों। ऐसा साक्ष्य हमें लोत मिला हुआ चन्हुदड़ो से। अब हम बात करते हैं कुंडाल। कुंडाल में दोस्तों यह हरियाणा में, हरियाणा के हिसार जिले में सरस्वती नदी के किनारे स्थित था दोस्तों कुंडाल। यहाँ से सोन, सोने चांदी का मुकुट प्राप्त प्रा, प्राप्त हुआ है दोस्तों। ये <clears throat> यहाँ से सिंधु घाटी संस्कृत यानी कि उत्तर सिंधु घाटी संस्कृत संस्कृत हमें देखने को मिलता है। मालवन या गुजरात प्रांत के सूरत जिले में है दोस्तों। किस नदी के किनारे? ताप्ती नदी के मुहाने स्थित है। यहाँ से उत्तर हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त है। राखीगढ़ी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। राखीगढ़ी कहाँ से मिला है? राखीगढ़ी जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता से की सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त जितने भी स्थल हैं सबसे बड़ा स्थल है कौन? <clears throat> राखीगढ़ी। और भारत में भी सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी भी ही है। तो भारत में पहला स्थान जो सबसे बड़ा स्थल है सिंधु घाटी का राखीगढ़ी, दूसरा स्थल जो है धौरा धौलावीरा है दोस्तों। यहाँ से हमें क्या, राखीगढ़ी से हमें प्राक हड़प्पा और परिपक्व हड़प्पा का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। ठीक है, राखीगढ़ी, राखीगढ़ी कहाँ है दोस्तों? ये हरियाणा में स्थित है। बनावली, बनावली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। इसका खोज दोस्तों 1973 में आर एस बिष्ट ने किया है। यहाँ से प्राक हड़प्पा और विकसित हड़प्पा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। यहाँ से हमें अनाज प्राप्त हुए हैं। अनाज के रूप में हमें अच्छे किस्म का जौ प्राप्त हुआ है। बनावली से हमें जौ प्राप्त हुआ है। फिर एक बार हम यहाँ पे कहाँ कहाँ से सिंधु घाटी के में अनाज प्राप्त हुए हैं चर्चा कर लेते हैं। लोथल में जौ, गेहूँ, लो और, और सॉरी लोथल में चावल और बाजरे बाजरे का दाना प्राप्त हुआ है। हड़प्पा में जौ और गेहूं, बनावली में देख ही रहे हैं जौ प्राप्त हुआ है। रंगपुर में धान की भूसी प्राप्त हुई है दोस्तों। तांबे का एक वर्णाग प्राप्त हुआ है, तांबे का एक तीर भी प्राप्त हुआ है दोस्तों। किस में? बनावली में। हल्के आकृति का खिलौना भी हमें देखने को मिलता है बनावली में। नाली पद्धति का यहाँ पे अभाव है। बनावली एक ऐसा स्थल है जहाँ पे हमें नाली पद्धति नहीं देखने को मिलता है दोस्तों। तांबे की कुल्हाड़ी भी यहाँ से हमें मिला हुआ है। क्या? तांबे की कुल्हाड़ी। बहुत सारे ऐसे स्थल हैं जहाँ से हमें तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुए हैं। जैसे <clears throat> जैसे दोस्तों बनावली हो ही गया, और क्या जैसे बनावली और सुतकागेडोर दोस्तों, सुतकागेडोर में भी तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। रोपड़ में भी, रोपड़ नामक स्थल पे भी हमें तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। और मित्ताथल, मित्ताथल में भी दोस्तों हमें तांबे का, तांबे की एक कुल्हाड़ी का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। तो इन सभी स्थलों से तांबे के कुल्हाड़ी के साक्ष्य मिले हैं। मकानों को मिट्टी से लेपा जाता था दोस्तों। बनावली की नगर योजना शतरंज की विरासत के जैसा ही था। शतरंज के विरासत आप देखे हैं, शतरंज जिस पे खेला जाता है उसी प्रकार का इसका नगर योजना बनाया गया था दोस्तों। ये है देखिए दोस्तों बनावली, बनावली का ये नगर है, आप चित्र में देख ही रहे हैं। ये देखिए कुआं दोस्तों है, इसमें कुआं, ठीक है। और ये रास्ता आपको दिख रहा है दोस्तों, और शतरंज की तरह है, ठीक है। ये इसके घर हैं, ये मकान है दोस्तों दुर्ग का, दुर्ग का चारों चार दीवार दीवारी है दोस्तों, चार दीवारी किया गया है। ये हमें बनावली से मिला हुआ है चित्र। अब हम बात करते हैं रोपड़। रोपड़ इम्पॉर्टेंट साइट है दोस्तों एक, ये रोपड़ के बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है पूछा जाता है कि स्वतंत्रता के पश्चात, इसे कॉपी दिमाग में छापो दोस्तों, स्वतंत्रता के पश्चात सबसे पहला जो खुदाई किया गया था वो रोपड़ नामक स्थल पे ही किया गया था। अब हम बात करते हैं इसका खोज दोस्तों यज्ञदत्त शर्मा ने किया था और पंजाब के सतलज नदी के किनारे ये स्थित है रोपड़ में। रोपड़ जो है पंजाब के सतलज नदी के किनारे स्थित है। यहाँ से हड़प्पा चरण के साथ चित्रित धूसर धूसर मृदभांड भी प्राप्त हुए हैं। रोपड़ एक ऐसा स्थल है जहाँ से कुषाण, गुप्त और मध्यकालीन तक के मृदभांड दोस्तों हमें रोपड़ से प्राप्त हुए हैं। तो रोपड़ जो स्थल है इसको याद रख लीजिए दोस्तों, यह प्राचीन स्थलों में आता है। यहाँ से तांबे की एक कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। तो तांबे की कुल्हाड़ी कहाँ कहाँ से मिला है? सुतकागेडोर, रोपड़, बनावली और मिताथल से तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। और यहाँ से एकमात्र मुद्रा प्राप्त हुई है, सिर्फ एक ही मुद्रा प्राप्त हुई है रोपड़ से, ठीक है। इसका तो बात कर ही चुके हैं। स्वतंत्रता पश्चात के बाद, स्वतंत्रता पश्चात के बाद पहला जो खुदाई हुआ था सिन्धु घाटी सभ्यता के अंतर्गत वो रोपड़ स्थल है दोस्तों। अब धौलावीरा, धौलावीरा के बारे में हम थोड़ा पढ़ ले जान लेते हैं। धौलावीरा स्थल, धौलावीरा का अर्थ होता शाब्दिक या अर्थ या तात्पर्य है, ता, तात्पर्य है दोस्तों सफेद कुआं। क्या? सफेद कुआं। धौलावीरा का आकार जो था आयताकार टाइप का था और तीन भागों में विभाजित था, दुर्ग, दुर्ग मध्य तथा निचले नगर में दोस्तों, तीनों भाग इसके दुर्गीकृत थे। यहाँ का जो जल प्रबंधन था, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉपी और दिमाग दोनों में छापो कि जल जल प्रबंधन सबसे विशिष्ट या उत्कृष्ट किस्म का कहाँ कहाँ पे मिला है साक्ष्य, तो वो धौलावीरा में दोस्तों हमें प्राप्त हुआ है। ठीक है, यहाँ आयताकार मोहरे ज़्यादा प्राप्त हुए हैं जिस पर एक श्रृंगी पशु का अंकन हुआ है। क्या एक श्रृंगी अंकन पशु का अंकन हुआ है दोस्तों? एक श्रृंगी पशु जो है ये है, देखिए एक ही सींग इसमें है, ये बैल की सांड की तरह है दोस्तों, ये ये एक सींग बना हुआ है, ये मोहर है। और ये किससे निर्माण हुआ है इसका, इस मोहर, ये मोहर किससे निर्माण किया गया है, किस पदार्थ से? सेल खड़ी दोस्तों, जो चीनी मिट्टी जिसे कहते हैं। तो उस समय जो विनिमय प्रणाली थी सिन्धु घाटी सभ्यता में, वो मुद्रा पे थी, आ, मुद्रा पे आधारित था दोस्तों विनिमय प्रणाली। ठीक है, और अब हम बात करते हैं <clears throat> यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं जो साक्ष्य में प्राप्त हुए हैं, और कौन-कौन से हैं देख लेते हैं। गुलाबी रंग, क्या गुलाबी रंग के बर्तन प्राप्त हुए हैं जिसे पकाकर काले रंग की चित्रकारी की गई है। मृदभांड चाक निर्मित है दोस्तों, जो यहाँ के मृदभांड यानी कि बर्तन मिले हैं वो चाक पे बनाए जाते हैं, परंतु हाथ से भी निर्मित बर्तन बनाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। पशु, सिर्फ धौलावीरा में पशु के कोई भी साक्ष्य हमें नहीं प्राप्त हुआ है। और यहाँ एक क्वेश्चन दिमाग में छापो उतारो दोस्तों, क्या सिंह, सिंह का हमें सिन्धु घाटी सभ्यता में कहीं भी किसी भी स्थल से साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है, जबकि मोहन मेसोपोटामिया में हमें सिंह के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। बाघ, बैल, हाथी, घोड़ा, भैंसा, इन सभी के साक्ष्य दोस्तों हमें सिन्धु घाटी सभ्यता में देखने को मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के उद्भव एवं पतन का विश्वसनीय जानकारी हमें कहाँ से, धौलावीरा से ही देखने को मिलता है। ठीक है, पतन और उद्भव दोनों के साक्ष्य हमें धौलावीरा से, क्योंकि यहाँ पे सिन्धु घाटी की जो संस्कृति है तीनों चरणों की संस्कृति हमें धौलावीरा में देखने को मिलता है। भार धौलावीरा जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है दोस्तों, और सिन्धु घाटी सभ्यता में अगर पूछ ले तो चौथा सब, सबसे बड़ा स्थल है ये। अब हम बात करते हैं दोस्तों ये जो है, अब सुरकोटडा के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। सुरकोटडा जो वर्तमान गुजरात के कच्छ प्रदेश में देखने को मिलता है, सुरकोटडा नामक स्थल। इसका स्थल, इसका उत्खनन कौन किया था दोस्तों? जगपति जो, जोशी ने किया था। कब? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसको इसका, इसकी खुदाई करवाया गया था उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। और घोड़े की अस्थियां दोस्तों, क्या घोड़े की अस्थियां हमें सुरकोटडा से ही हमें प्राप्त हुई हैं। एक अनोखे कब्रगाह का भी हमें साक्ष्य प्राप्त हुआ है सुरकोटडा से। यहाँ से एक मुद्रा की प्राप्त हुई है। ठीक है दोस्तों, दुर्ग के बाहर एवं अंदर घरों के अतिरिक्त शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के भी साक्ष्य प्राप्त हुआ है। जो बड़े बड़े जैसे महल बनाए जाते थे दोस्तों, उसमें क्या घर घर के साथ साथ काम शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी बने हुए थे उसमें, उसी आ, मतलब बड़े बड़े महलों में। ठीक है, तो वो कहाँ से हमें शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की जानकारी या साक्ष्य प्राप्त होता है? सुरकोटडा से दोस्तों। अब हम आगे बात करते हैं सुतका कागेडोर, वो सुरकोटडा है और ये सुतका काकेडोर है। कागे सुतका के डोर, सुतका के डोर दोस्तों, इसको हम पढ़ेंगे सुतका के डोर। और ये 1927 में, कब? 1927 में आर एल स्टाइन के अधीन खोजा गया था। यहाँ से परिपक्व हड़प्पा काल के साक्ष्य प्राप्त है। इस इस सभ्यता में सबसे प्रा मतलब सिन्धु घाटी सभ्यता में दोस्तों ये सबसे प्राचीन स्थल है। अगर एक क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, ऐसे दिमाग और कॉपी दोनों जगह छापो दोस्तों, कि सबसे प्राचीन स्थल सिन्धु घाटी सभ्यता का कौन सा है, तो वो कौन सा है? वो है सुतका गागेडोर दोस्तों। क्या है? सुतकागेडोर है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन दोस्तों, इसको दोनों जगह छाप लो। यहाँ से अस्थि, राख से भरा बर्तन और तांबे की कुल्हाड़ी तथा मिट्टी से बनी चूड़ियाँ भी प्राप्त हुई हैं। तो दोस्तों जो अस्थि यानी कि जानवरों के जैसे जो अस्थि प्राप्त हुए हैं, काफ़ी स्थलों से हमें प्राप्त हुए हैं, तो उसको भी एक ही जगह हम बात कर ले रहे हैं। जैसे सुतकागेडोर में दोस्तों, क्या सुतकागेडोर में हमें अस्थि प्राप्त हुआ है। कालीबंगा में दोस्तों हमें ऊंट की हड्डी, इसे का, कापी दिमाग दोनों जगह छापो दोस्तों। कालीबंगा में ऊंट की हड्डी हमें प्राप्त हुआ है। लोथल में घोड़े का जबड़ा प्राप्त हुआ है और हाथी दांत के वस्तुएं हमें प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? लोथल में दोस्तों। और राणा गुंडई में दोस्तों घोड़े के दांत प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो तीन चार जगह से हमें हड्डी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो कालीबंगा से ऊंट की हड्डी प्राप्त हुई है और लोथल से घोड़े का जबड़ा और हाथी दांत के वस्तुएं, ठीक है। और राणा गुंडई में घोड़े का दांत, ये राणा गुंडई जो है दोस्तों, इसे कॉपी दिमाग दोनों जगह छाप लो, ये अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, आगे आने की संभावना है दोस्तों। अब हम आगे चलते हैं रंगपुर। रंगपुर वर्तमान गुजरात के काठियावाड़ जिले में स्थित है दोस्तों। किस नदी के किनारे? गादर नदी, ठीक है, गादर नदी के किनारे। इसकी खुदाई दोस्तों रंगनाथ राव ने करवाई थी। तो रंग, ये जो स्थल है ये रंगपुर है दोस्तों। ये शब्द में रंग इस रंग से ये शब्द स्टार्ट होता है और इसका जो खोज किया है दोस्तों, जिसने खोज किया है उसका नाम भी रंग से ही शुरू होता है। तो अगर कभी एग्जाम में आ जाए या भूल जाओ तो वहाँ पे आप इस प्रकार का ट्रिक लगा के कि रंगपुर का खोज रंगनाथ राव ने ही किया था, रंग नामक व्यक्ति ने ही किया था। तो रंग जब लिखा रहेगा तो आगे रंगनाथ देख के आप टिक मार देना दोस्तों। यहाँ से उत्तर हड़प्पा कालीन उड़पा उत्तर हड़प्पा कालीन संस्कृत के साक्ष्य प्राप्त है और धान की भूसी हमें रंगपुर से मिलती है। एक बार फिर से हम यहाँ दोहरा देते हैं दोस्तों, कहाँ कहाँ से हमें अनाज के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो रंगपुर से धान की भूसी, लोथल से दोस्तों चावल के दाने और बाजरा की प्राप्ति, हड़प्पा से जौ गेहूं का प्राप्ति और बना बनावली से जौ की प्राप्ति और ठीक है दोस्तों, ये हमें प्राप्त हुए हैं। इसमें जो क्वेश्चन एक बार फिर से रिपीट कर दे रहे हैं कि सब सिन्धु घाटी सभ्यता में पूछता है, सिन्धु घाटी सभ्यता की मुख्य फसलें कौन कौन सी थी, तो वो जौ और गेहूं थी दोस्तों। अब आलमगीरपुर के बारे में हम चर्चा करते हैं। यह स्थल पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के हिंडन नदी में, कहाँ, हिंडन नदी के किनारे स्थित है। यहाँ से रोटी बनाने का चकला मिला हुआ है दोस्तों। दोस्तों बर्तनों पर मोर तथा गिलहरी का चित्रकारी किया गया है, जो मृदभांड प्राप्त हुए हैं। आगे नेक्स्ट स्थल के बारे में मित्ताथल, ये मी है और ता है, आधा ता दोनों है दोस्तों, तो अपाक मंत्रता थल मित्थल। तो मित्ताथल में यह हरियाणा में स्थित है, हरियाणा के भिवानी जिले में। इसकी खुदाई सूरज भान नामक व्यक्ति ने किया था दोस्तों। यहाँ से प्राक, उन्नत और उत्तर तीनों हड़प्पाकालीन सभ्यता साक्ष्य, हड़प्पाकालीन साक्ष्य मिले हुए हैं दोस्तों। ठीक है, ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप लोग इसको जितने भी क्वेश्चन हमने बताए हैं आने की संभावना है और जो जो हमने बोला है जहाँ पे कि आप दिमाग को कॉपी में छाप लो दोस्तों, तो वो भी क्वेश्चन आने के बहुत प्रबल संभावना संभावनाएं हैं, चाहे वो आईएएस हो, चाहे वो पीसीएस हो, UP PCS, Bihar PCS, UP RO A RO, C TET या एसएससी सीजीएल, कोई भी एग्जाम हो दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। ये मान के चलिए चलिए दोस्तों, आप कोई भी एग्जाम देंगे तो 99% आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर ले जाएंगे, अगर इस लेक्चर को बढ़िया से आप अपने दिमाग में उतार ले गए दोस्तों। ठीक है, और ये लेक्चर हमने सात लगभग में सात से आठ साइटों को उपयोग करके और एस एस सी घटना चक्र, यूपी पीसीएस घटना चक्र और यूथ का T G P, T G T, P G T और एस के पांडे, इन सभी बुकों को मिला के दोस्तों इस लेक्चर को हमने बनाया है। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद हम आप लोगों को पढ़ाए हैं। अब हम आगे दोस्तों इसके बाद हम पढ़ाएंगे सिन्धु घाटी सभ्यता, ओ सॉरी ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक सभ्यता दोस्तों। <clears throat> तो इसी से जुड़ाव है जो ऋग्वैदिक काल है दोस्तों, इसी से ही यानी सिन्धु घाटी सभ्यता से ही जुड़ाव है। तो ऋग्वैदिक काल में क्या होता है, लोहे की खोज हो जाती है। जैसे इस काल में सर्वप्रथम कांस्य पदार्थ का या कांस्य धातु का उपयोग किया गया था। और तो ऋग्वैदिक काल में आते आते हमें लोहे के लोहे धातु का उपयोग होने लगा था दोस्तों। ठीक है, इसी के साथ दोस्तों नमस्कार।